Welcome to Swami Vivekanand Institute. My name is Shaheen and in this particular lecture video we are going to discuss another part of accounting and auditing, जिसमें आज डिस्कस करेंगे हम लोग marginal costing. इससे प्रीवियस लेक्चर आप लोग देख सकते हो, इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल है जिसमें हम लोगों ने सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स को सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करते जा रहे हैं और आपको एक क्लैरिटी दे रहे हैं कि आप ugcnet exam को इजीली क्रैक कर पाओ free of cost. Now marginal costing की बात करूं तो इसका मतलब होता है कि जब एक एक्स्ट्रा एफर्ट्स किए जाते हैं, एक्स्ट्रा कॉस्ट क्या आती है जब एक एक्स्ट्रा यूनिट को प्रोड्यूस किया जाता है। जैसे सपोज एक बैच है, मान लो 1000 यूनिट्स को प्रिपेयर करने का एक बैच है, 1000 units at the rate 10 units each उसकी प्राइस है, तो 10,000 उसकी कॉस्ट आ गई। अब सपोज उन 1000 यूनिट्स का एक बैच बनता है तो वो 10 के हिसाब से पे किया जाता है, लेकिन जैसे ही एक एक्स्ट्रा यूनिट हुई जो प्राइस है वो फ्लक्चुएट कर जाता है। मान लो वो प्राइस 10 रुपये से 11 रुपये हो जाता है, तो वहां पे marginal costing का पार्ट आ जाता है। एक एक्स्ट्रा यूनिट को प्रोड्यूस करने से कितना कॉस्टिंग में फर्क आएगा। So marginal costing a company, एक कंपनी की जो मार्जिनल कॉस्ट होती है इसका मतलब होता है एक्स्ट्रा कॉस्ट, ठीक है, एक्स्ट्रा कॉस्ट जो कि आप एक एडिशनल यूनिट की वजह से पे कर रहे हो, एक एडिशनल कॉस्ट की, एक एडिशनल गुड्स या एक एडिशनल सर्विस की वजह से आप कुछ चार्ज कर रहे हो। जैसे मान लो एक सर्विस है इंश्योरेंस, इंश्योरेंस में आपको 5 टाइप की फैसिलिटी मिल रही है, तो आपके चार्जेस, it's an example, बस ध्यान रखना, अगर इसके चार्जेस है 5000 रुपीज, ठीक है, पर्टिकुलर आपको इंस्टॉलमेंट या मंथली बेसिस पे या ईयरली बेसिस पे इतना पे करना पड़ रहा है। लेकिन जैसे ही आप कोई एक्स्ट्रा फैसिलिटी को अवेल करते हो, एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी मींस अब आप कितनी फैसिलिटी अवेल कर रहे हो, 6, तो आपके ये जो 5000 हैं ये चार्जेस कन्वर्ट हो जाते हैं इनटू 7000। तो क्या है ये 2000 is the additional cost जो कि आप एक एडिशनल फैसिलिटी की वजह से पे कर रहे हो। ये जो मार्जिनल कॉस्ट कॉन्सेप्ट है वो यूज किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर। The marginal cost of production includes जो मार्जिनल कॉस्ट है इसके अंदर क्या क्या चीजें आती है? Changes in expenses due to changes in the production level. अगर मैं प्रोडक्शन लेवल में कुछ चेंजेस कर रही हूँ, खर्चों की वजह से कॉस्ट पे जो चेंजेस आ रहे हैं, अगर मैं एक्सपेंसेस में चेंज कर रही हूँ तो कहीं ना कहीं ये जो एक्सपेंसेस में चेंज की वजह से कॉस्ट में चेंज आ रहा है वो आपका marginal costing का पार्ट बनता है। When the marginal cost of production is lower than the price per unit, the company gains a certain profit level. Marginal cost have been spent overall finding out the increase or decrease in the total production level. जो marginal cost का मतलब होता है वो खर्चा जो आप कर रहे हो, जहाँ पे उस खर्चे की वजह से कहीं ना कहीं आपका खर्चा या तो बढ़ रहा है या तो घट रहा है, due to the change in output of one extra unit, एक यूनिट के आउटपुट को चेंज करने की वजह से। नाउ क्या फॉर्मूला होता है मार्जिनल कॉस्ट का? Marginal cost is equals to change in total cost, जिसको आप इससे भी रिप्रेजेंट करते हो। टोटल कॉस्ट में चेंज करना in response to quantity, quantity में चेंज कर रहे हो जिसकी वजह से आपकी टोटल कॉस्ट में चेंज आ रहा है। While calculating the marginal cost, marginal cost को कैलकुलेट करते वक्त we need to divide, हमें क्या करना पड़ता है? डिवाइड टोटल कॉस्ट को चेंज इन क्वांटिटी से दिखाना पड़ता है। For example, quantity will be 1 2 3 4 5 और आपकी जो टोटल कॉस्ट आ रही है that will be 10 20 30 40 50। तो आपकी जो मार्जिनल कॉस्ट होगी वो क्या होगी? Marginal cost will be change in total cost. Total cost में कितना चेंज आ रहा है क्वांटिटी में, देखो जरा चेंज देखो कितना चेंज आ रहा है 10, विद रिस्पॉन्स टू क्वांटिटी में कितना चेंज आ रहा है 1, तो 10, फिर कितना चेंज आ रहा है 10 और फिर कितना हो गया 1। अगेन इनके बीच में डिफरेंस को देखा और यूनिट के बीच में डिफरेंस को देखा तो आपका मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला डेराइव हो गया। Now what are the steps for calculating marginal cost? Marginal cost को निकालने के लिए क्या क्या स्टेप्स हैं? सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट को आइडेंटिफाई करो। आपको पता है ना कि कॉस्ट की इन टर्म्स ऑफ फिक्स्ड और वेरिएबल प्रोपोर्शन में दो कैटेगरी बनी हुई है, एक होती है फिक्स्ड कॉस्ट, एक होती है वेरिएबल कॉस्ट। जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है ये अमाउंट अमाउंट में चेंज होती है लेकिन पर यूनिट अमाउंट में फिक्स रहती है। जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो अमाउंट में फिक्स रहती है लेकिन पर यूनिट क्या होती है, चेंज होती है। लेकिन जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है ये अमाउंट में वेरी करेगी, दिखेगा अमाउंट में वेरिएशन ला सकती है, लेकिन पर यूनिट ये क्या रहती है, ये फिक्स रहती है। <clears throat> वेरिएबल कॉस्ट को आइडेंटिफाई करने का मतलब वो खर्चा जिसकी कॉस्ट वेरी कर रही है। अगर मैं 10 यूनिट बनाती हूँ, अगर मैं 11वां यूनिट, 12th unit, 13th unit बनाती हूँ तो उसकी कॉस्ट पे फर्क पड़ता है। जैसे फिक्स्ड कॉस्ट मान लो एक जगह पे मैं काम कर रही हूँ तो हो गया रेंट। मान लो मैं 20 स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ, 20 स्टूडेंट्स है मेरे, ठीक है, तो 20 स्टूडेंट्स को मैं रेगुलर बेसिस पे 2-2 आवर्स पढ़ाती हूँ, तो रेंट मुझे जो पे करना पड़ेगा, अगर वो मैं 10,000 पे कर रही हूँ तो 10,000 ही पे करना पड़ेगा। इन केस मैं 20 स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ, 30 को पढ़ाती हूँ, 50 को पढ़ाती हूँ, ठीक है, रेंट मुझे उतना ही देना पड़ेगा। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी कितनी देनी पड़ेगी बच्चों? इलेक्ट्रिसिटी जितनी मैं यूज करूंगी उतनी देनी पड़ेगी, है ना। इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा यूसेज करूंगी, एसी वगैरह यूज़ कर रही हूँ या और भी अदर थिंग्स यूज़ कर रही हूँ, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन ज़्यादा होगी। लेकिन अगर मैं नॉर्मल ओनली फैन का यूज़ कर रही हूँ तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन कम होगी, है ना, ठीक है। तो ये फिक्स्ड और वेरिएबल, तो वेरिएबल खर्चों को पहले आइडेंटिफाई करना, we need to find out all the variable cost. सारी की सारी वेरिएबल कॉस्ट को ढूंढेंगे। Directly associated with producing goods and services, this variable cost can be, अब ये वेरिएबल कॉस्ट कौन सी हो सकती है? डायरेक्ट मटेरियल भी हो सकती है, डायरेक्ट लेबर भी हो सकती है और आपके इनडायरेक्ट खर्चे भी हो सकते हैं। फिर आप कंट्रीब्यूशन को फाइंड आउट करोगे। What is contribution? जब सेल्स में से वेरिएबल खर्चे माइनस कर देते हैं तो the difference between selling price and the variable cost is known as contribution margin. It is the amount, ये वो अमाउंट होती है जो कि फिक्स्ड कॉस्ट को कवर करने में हेल्प करती है। क्योंकि अगर आप मार्जिनल कॉस्ट का चार्ट पढ़ते हो तो आपने नोटिस किया होगा सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट तो निकलता है contribution, contribution minus fixed cost तो आपका निकलता है प्रॉफिट, EBI।
कंट्रीब्यूशन का मार्जिन क्या है? सेलिंग प्राइस में से जब आप वेरिएबल खर्चों को माइनस कर देते हो। Now the third one is calculate the total variable cost. इस स्टेप के अंदर हम लोग सारे के सारे वेरिएबल खर्चों को जोड़ देंगे। टोटल वेरिएबल कॉस्ट में डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर और वेरिएबल ओवरहेड आ जाएगा। Determine the break even point. अब आप ब्रेक इवन पॉइंट निकालोगे। ब्रेक इवन पॉइंट कौन सा है? Represent total revenue equals the total cost. जहां पे आपका टोटल इनकम और टोटल कॉस्ट दोनों बराबर हो जाए, ब्रेक इवन पॉइंट वो सिचुएशन होती है नो प्रॉफिट नो लॉस वाली, कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं हो रहा, क्योंकि because your revenue, your sales, your income is equals to your expenses और you can say your cost. That is why हम बोलते हैं कि ये ब्रेक इवन पॉइंट होता है, जहां पे फॉर्मूला है total fixed cost divided by contribution margin per unit. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर सकते हो। Break even point total fixed cost में डिवाइड कर दो, किसके साथ? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट के साथ। Now step number 5 is calculate the marginal cost. Marginal cost को कैलकुलेट करोगे। मार्जिनल कॉस्ट कैसे निकलेगी? मार्जिनल कॉस्ट का मतलब होता है एक एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने में जितना खर्चा आ रहा है, इसमें direct material, direct labour, variable overhead आएगा और फिर आप अपना रिजल्ट को एनालाइज करोगे। इस स्टेप में रिजल्ट को आप बताओगे, इन्फॉर्म करोगे डिसीजन को कि हम इस डिसीजन पे लेके आए हैं, हमने मार्जिनल कॉस्ट की वैल्यू इतनी कैलकुलेट करी है, एक्स्ट्रा यूनिट इतना बन रहा है, इसको कॉस्ट को ऐसे रिड्यूस किया जा सकता है। Where the marginal cost कम होगी सेलिंग प्राइस से, अगर तो मार्जिनल कॉस्ट कम होगी सेलिंग प्राइस से तो ये प्रॉफिटेबल सिचुएशन है टू प्रोड्यूस एक्स्ट्रा यूनिट, तो हम एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस कर सकते हैं, हमें फायदा है। लेकिन if the break even point, अगर ब्रेक इवन पॉइंट ज़्यादा होता है necessary to reduce the cost, we can also increase the selling point. और मतलब अगर मार्जिनल कॉस्ट ज़्यादा होती है सेलिंग प्राइस से तो ये प्रॉफिटेबल सिचुएशन नहीं है, हम ले डाउन कर जाएंगे उस सिचुएशन से। Now uses of marginal costing. Marginal costing का पॉइंट अगर मैं बात करूं तो, मार्जिनल कॉस्ट की अगर मैं बात करूं तो is a powerful costing technique. This helps in providing, marginal costing क्या क्या प्रोवाइड करती है?
Accurate information decision making के लिए। और भी कुछ इंपॉर्टेंट इसके यूजेस हैं, जैसे कि क्योंकि जहां वर्ड कॉस्टिंग अटैच हो जाता है, जहां वर्ड कॉस्ट अटैच हो जाता है, वहां प्राइसिंग अफेक्ट होती है, क्योंकि कॉस्ट से मिलके प्राइस बनता है, कॉस्ट में प्रॉफिट जोड़ के प्राइस बनता है। That is why चाहे वो मार्जिनल कॉस्ट हो, चाहे वो जॉब कॉस्टिंग हो, चाहे वो प्रोसेस कॉस्टिंग हो, चाहे वो हम लोगों ने और कॉस्टिंग, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग वगैरह भी पढ़ा था, तो ये सब हेल्प करते हैं प्राइसिंग डिसीजन में। marginal costing pricing strategy में यूज होती है कंसीडरिंग the variable cost. ये ज़रूरी है कि हम प्राइस को कवर कर सके और प्राइस से हम लोग प्रॉफिट को जनरेट कर सके। Make or buy decision, make or buy decision, हम ये डिसाइड कर पाए कि whether we need to make the product और we can buy the product और अर्न the profit. तो ये दोनों सिचुएशन होती है। marginal costing मदद करता है कि हमें एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, गुड को आउटसोर्स करना है, बाहर से मंगवाना है, या हमें खुद प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करना है। Now profit planning, profit planning भी आपको पता चलेगी marginal costing से, क्योंकि कहीं ना कहीं कॉस्ट है, कॉस्ट में प्रॉफिट जुड़ जाएगा तो ये कहीं ना कहीं आपकी सेल्स रिवेन्यू बन जाएगी। marginal costing बेनिफिशियल है मोस्ट प्रॉफिटेबल प्रोडक्शन लेवल के लिए। They also help in determining most profitable level of the product mix. It helps in analysing the contribution margin. ये कंट्रीब्यूशन मार्जिन को भी एनालाइज करता है। Relevance of marginal costing, marginal costing एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं, जैसे ये रिलायबल इंफॉर्मेशन देता है। रिलायबल इंफॉर्मेशन का मतलब हम इस पर रिलाई कर सकते हैं और इसके बेसिस पे एक्स्ट्रा यूनिट को कितना प्रोड्यूस करना है उसके बेसिस पे कैलकुलेट कर सकते हैं। marginal costing वेरिएबल कॉस्टिंग से अलग है फ्रॉम the fixed cost, और ये बेनिफिशियल है जब हम प्रोडक्शन के चेंज की बात करते हैं। ये मदद करता है प्रोडक्शन लेवल को बताने में। Marginal costing helps the price of goods and services. Marginal costing identify the contribution margin for each product. Marginal costing आपको हर एक प्रोडक्ट का कंट्रीब्यूशन देता है। Now this is the formulae related to particular marginal costing. तो अगर मैं सबसे पहले बात करूं तो सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को घटा दूं तो कंट्रीब्यूशन आता है, और अगर इसमें मैं फिक्स्ड कॉस्ट और उसमें अगर प्रॉफिट प्लस कर दूं, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करो, पहले सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करो तो कंट्रीब्यूशन आता है। कंट्रीब्यूशन में से आप फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करते हो तो आपका क्या आता है, प्रॉफिट।
तो ऐसा सिनेरियो ये कह रहे हैं या तो प्रॉफिट आता है या तो लॉस आता है। ये कह रहे हैं कि अगर सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करोगे तो वो बराबर है, अगर फिक्स्ड कॉस्ट में प्रॉफिट हो तो जोड़ दो, लॉस हो तो जोड़ दो। तो एक तरफ तो ये यहाँ की बात कर रहे हैं, एक तरफ ये यहाँ की बात कर रहे हैं, दोनों तरफ से हम क्या निकालने की बात कर रहे हैं, कंट्रीब्यूशन। अब ये इसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि S upon में S minus V upon में S equals to F plus P। अगर मैं फिक्स्ड कॉस्ट में प्रॉफिट की बात करती हूँ, S minus V क्या है यहाँ पे, आपको S minus V that is sales में से वेरिएबल कॉस्ट, इसमें हमने मल्टीप्लाई डिवाइड बाय सेल्स कर दिया, सेल्स यहीं पे रह गया और इसका जो फॉर्मूला होता है वो पीवी रेशियो निकल के आ गया F और P। तो यहाँ पे सेल्स और प्रॉफिट वेरिएबल, अगर मैं सेल्स में से प्रॉफिट को घटा दूं तो ये ब्रेक इवन सेल्स हो जाएगा और ये पीवी रेशियो। तो ब्रेक इवन सेल्स का फॉर्मूला हम कैलकुलेट कर लेते हैं, that is fixed cost upon में पीवी रेशियो, डेरिवेशन है ये। तो पीवी रेशियो का फॉर्मूला हो गया फिक्स्ड कॉस्ट अपॉन में ब्रेक इवन सेल्स, सेल्स में पीवी रेशियो का मल्टीप्लाई कर दोगे तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। पीवी रेशियो को हम लिख सकते हैं contribution upon sales. Break even sales में मार्जिन ऑफ सेफ्टी ऐड कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे पीवी रेशियो के साथ तो ये कंट्रीब्यूशन हो जाएगा। ब्रेक इवन सेल्स को मल्टीप्लाई कर दो पीवी रेशियो से और मार्जिन ऑफ सेफ्टी को मल्टीप्लाई कर दो पीवी रेशियो से, दोनों को, मतलब एक बार इससे एक बार इससे। तो यहाँ पे क्या निकल के आएगा, आप देख सकते हो कि margin of safety into PV ratio आ जाएगा आपका पी के इक्वल, क्योंकि कहीं ना कहीं break even into PV ratio is fixed cost और फिक्स्ड कॉस्ट फिक्स्ड कॉस्ट cut जाएगा। Now PV ratio को आप लिख सकते हो चेंज इन प्रॉफिट अपॉन में change in sales. PV ratio को आप लिख सकते हो change in contribution upon change in sales, और प्रॉफिटेबिलिटी को मेजर किया जा सकता है कंट्रीब्यूशन अपॉन में की फैक्टर। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैसे निकलेगी, total sales minus break even sales और you can say profit. और जो ब्रेक इवन सेल्स होती है वो ऐसे निकलती है total sales minus margin of safety, और मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकलेगी टोटल सेल्स में से जब आप ब्रेक इवन सेल्स को माइनस कर दोगे उस सिनेरियो के अंदर। तो अभी तक हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस कर लिया है, ध्यान से सुनना बच्चों। हम लोगों ने marginal costing पूरा डिस्कस कर लिया, उसकी डेफिनेशन से लेके उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, मार्जिन ऑफ सेफ्टी में कौन कौन से फॉर्मूले यूज होते हैं, मार्जिन ऑफ जो marginal costing है वो कहाँ कहाँ हेल्पफुल होती है, ये सब डिस्कस कर लिया। Now this is the question in which the examiner is asking about calculate break even sales, total sales, total variable cost, current profit और न्यू प्रॉफिट ऑफ margin of safety. तो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन से आपके काफी सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। पहले आप लोग गो थ्रू करो इस क्वेश्चन को and then we will both try to solve the particular question.
Okay, now break even sales की बात करूं तो फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं, एक एक पार्ट करेंगे और आप लोग एक एक पार्ट को नोट करना। Now break even sales, तो ब्रेक इवन सेल्स का फॉर्मूला अगर आप लोगों ने पीछे याद किया हो तो ब्रेक इवन सेल्स का फॉर्मूला क्या होता था, देखो जल्दी से। ब्रेक इवन सेल्स का फॉर्मूला होता था fixed cost divide by PV ratio. Question में पूछा है ब्रेक इवन सेल्स, तो break even sales is equals to fixed cost upon में पीवी रेशियो। फिक्स्ड कॉस्ट कितनी दे रखी है बेटा, 5 लाख, अपॉन में पीवी रेशियो कितनी है, देखो यहाँ पे कंट्रीब्यूशन टू सेल्स दे रखी है डायरेक्टली 40%, तो उसके बेसिस पे 0 से 0 कैंसिल आउट, और ये 4 वन टाइम में, 4 वन टाइम में, 4 2 ज़ा 8, 5 1 2 5, और ये आ जाएगा आपका 000। तो ये आ जाएगा आपका 1,25,000 की आपकी सेल्स आ जाएगी। सॉरी, एक ज़ीरो और कम हो गया ना, कितने ज़ीरो आ गए, ये आपका 2 टाइम्स में, 5 टाइम्स में, 3 ज़ीरो ये और 1 ज़ीरो ये आ जाएगा आपका 12,50,000, 12,50,000। जल्दी से इसको नोट करो, फिर नेक्स्ट वाला पार्ट करते हैं, that is total sales. Done. Question अगर आपने ध्यान से पढ़ा हो तो बोला था A limited maintains margin of safety 37.5% with an overall contribution. 37.5% किसका, सेल्स का मार्जिन ऑफ सेफ्टी सेल्स का 37.5% है। तो टोटल सेल्स में आप लोगों को पता है total sales is equals to किसके बराबर होता है, टोटल सेल्स होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी और break even sales, break even sales plus margin of safety. तो जो टोटल सेल्स थी उसको एस मान लेते हैं। ब्रेक इवन सेल्स अभी निकाल के लाए हो 12,50,000। Margin of safety is 37.5%, तो 0.375 S, इसको S को अलग कलर से डिनोट करते हैं, ये है S, ठीक है, और ये भी है S, तो S minus 0.375 S is equals to 12,50,000, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, S का मतलब यहाँ पे 1.000 से है इस वाले S का, और ये हो गया 0.375। किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो इसलिए मैं सॉल्व करके माइनस करके भी दिखा रही हूँ। ये हो गया बच्चों 10 में से 5 गए 5, 9 में से 7 गए 2, और ये हो गया आपका 9 में से 3 गया 6, तो ये हो गया आपका 0.625, 0.625, और ये हो गया आपका S किसके बराबर है 12,50,000। तो जो आपका S निकला है is equals to 12,50,000, किससे डिवाइड करूंगी मैं, 0.625 से, तो पॉइंट हटा दो, 3 जीरो और बढ़ जाएंगे। 625 को 625 इंटू 2 करूं, आ गया 125, तो ये आ गया आपका 2 टाइम्स में इतना, 2 टाइम्स में इतना आया, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो कितने जीरो बच गए, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। It means ये कितना आ गया बच्चों, 20 लाख। कोई प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में, ध्यान से देख लो क्वेश्चन को, कोई प्रॉब्लम तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो आप लोग। Done, okay. Now the next one, next one is total variable cost. Total variable, देखो पीवी रेशियो दे रखा है ना, पीवी रेशियो is contribution वाला, तो वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो जाएगी आपकी, 100 में से माइनस कर दो। आपको पता है कि जो आपकी cost sales, contribution to sales मतलब पीवी रेशियो प्लस इसमें क्या कर दूं आपका वीसी रेशियो, तो ये दोनों को जोड़ करके 100% आता है, है ना। पीवी रेशियो लिख लो, ये वाला अलग है, PV ratio plus variable ratio is equals to 100%। तो यहाँ पे आपका पीवी रेशियो दे रखा है बच्चों अगर 40%, तो वीसी रेशियो कितना आ जाएगा 60%, है ना। 100 में से माइनस कर दिया तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना आ जाएगा, टोटल वेरिएबल कॉस्ट टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा सेल्स का 40%, 60%, सॉरी 60 निकला है ना अभी, 60%। तो सेल्स कितनी आई है बच्चों, अभी सेल्स कैलकुलेट होके आई थी ना, टोटल सेल्स करी थी ना हमने 20 लाख, 20 1 2 3 4 5, तो इसका आ जाएगा आपका 60%। तो ये कहीं ना कहीं आपकी कितनी वैल्यू हो जाएगी, 6 2 ज़ा 12 एंड 2 4 5, 12 लाख, 12 लाख आ जाएगी आपकी amount. Now the current profit is, current profit निकालना तो बहुत आसान है। सबसे पहले सेल्स, सेल्स क्या थी आपकी, ये वाली 20 लाख, 20 लाख में से आपने वेरिएबल खर्चे माइनस कर दिए, अभी निकाला कितना वेरिएबल खर्चे, 12 लाख। क्या आ गया, कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन कितना आ गया, 8 लाख। 8 लाख में से क्या माइनस करोगे, फिक्स्ड कॉस्ट। कितना है फिक्स्ड कॉस्ट, ये दे रखा 5 लाख, तो कितना आ जाएगा बच्चों, 3 लाख आपका क्या हो जाएगा प्रॉफिट। अभी डिस्कस किया था ना कि किस तरीके से प्रॉफिट कैलकुलेट होता है। तो देखो दो टाइप के क्वेश्चंस को मैंने सॉल्व करा दिया, अब लास्ट वाला बचा है, जल्दी से इसको नोटिंग कर लो। फिर लास्ट वाला बचा है new margin of safety. New margin of safety कैसे कैलकुलेट होगी, अगर तो मैं क्या कर देती हूँ, बढ़ जाती है आपकी वैल्यू कितने से, 7.5 से, 7.5% से अगर बढ़ जाती है तो। चलो जल्दी से इसको इरेज करते हैं, लास्ट क्वेश्चन भी अपना कंप्लीट करते हैं। चलो मार्जिन ऑफ सेफ्टी, अगर मैं सेल्स वॉल्यूम को, सेल्स वॉल्यूम कितना है, सेल्स कितनी है बच्चों आपकी, 20 लाख। अगर 20 लाख को मैं बढ़ा देती हूँ 7.5 से, तो 20 लाख तो आएगा। पहले 20 लाख का निकालो 7.5%, 7.5 डिवाइड बाय 100, पॉइंट से एक और 0, 1 2 3 1 2 3। अब 75 को 2 से करोगे 150, 150 और 1 2 3, 3 0 आ गई ये, तो ये कितना आ गया आपका 1,50,000। अब 20 लाख में ये जोड़ दो बच्चों, 20 लाख में जोड़ दोगे ये तो कितना होगा 21,50,000, 21,50,000। इधर तक तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, यहाँ तक तो कोई डाउट होना नहीं चाहिए। 21,50,000 अगर सेल्स इतनी बढ़ जाती है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितना होगा? मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैसे कैलकुलेट करते हैं? अभी हम फॉर्मूला सीख के आए हैं कि टोटल सेल्स को कैसे कैलकुलेट करेंगे, ब्रेक इवन सेल्स है ना, ब्रेक इवन सेल्स में मार्जिन ऑफ सेफ्टी जोड़ दूं तो टोटल सेल्स मुझे पता है कितनी अभी निकाला जो बढ़ के वैल्यू आई है 21,50,000, और जो आपका ब्रेक इवन सेल्स आया है वो अभी कैलकुलेट किया था 12,50,000, तो यहाँ से आप मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैलकुलेट कर लोगे प्लस मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों? Margin of safety is equals to 21,50,000 minus में 12,50,000। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये आएगा आपका 3 और एक 4 और एक 5 और ये हो जाएगा 9, 99 लाख आ जाएगा आपका जो मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, that is 9 lakh. Okay बच्चों, किसी भी तरीके का कोई कंफ्यूजन एक बार देख लो आप लोग, किसी भी टाइप का कोई कंफ्यूजन क्वेश्चन के अंदर। ओके डन, सारा समझ आ गया। तो इसी टाइप का क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछेगा ugcnet में कि एक क्वेश्चन का टाइप देके आपको 4 से 5 क्वेश्चन पूछ लेगा और 10 नंबर वहां से आपके कंफर्म हो जाएंगे। तो देख रहे हो कितना इजी टॉपिक है और उससे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस को स्किप मत करके जाना, अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना, ठीक है, ताकि आप लोग एग्जाम में अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट्स को फ्रेम कर सको। ओके, अब आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में मिलेंगे और आप लोगों को कोई भी डाउट होता है इस पर्टिकुलर लेक्चर वीडियो से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, आपको उसका रिवर्ट टाइमली मिल जाएगा। Thank you for watching.